Hi guys, welcome back to another video of Accounts Adda. Goodwill ऐसी चीज, ऐसा एसेट होता है जो कि कभी दिखता नहीं है, ठीक है, होता सबके पास है पर दिखता नहीं है। तो भाई लोगों, आज हम बात करने वाले हैं प्रीमियम फॉर goodwill, ऐसी goodwill जो कि दिख जाती है। सो भाई और बहनों, प्रीमियम फॉर goodwill एडमिशन में किस प्रकार से काम आती है, उसका क्या Adjustment होता है, इसको समझने के लिए पहले आपको थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाना पड़ेगा। फ्लैशबैक में जाने के लिए हमें एक चीज समझनी पड़ेगी, goodwill होती है दो प्रकार की, एक होती है सेल्फ जनरेटेड goodwill और एक होती है परचेज्ड goodwill. एक तो हम मेहनत करके कमाते हैं, एक हम किसी का बिजनेस एक्वायर करके कराते हैं। अगर आप किसी का बिजनेस एक्वायर करके कमा रहे हो तो वो आपकी पुस्तक के अंदर दिखा दी जाएगी, और आपने खुद ने मेहनत करके goodwill अगर कमाई है, जिसको हम कहते हैं सेल्फ जनरेटेड goodwill, तो वो आपकी पुस्तक में नहीं आएगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एडमिशन में ये चीज क्यों पढ़ाई जाती है, क्या लॉजिक क्या है इसको पढ़ाने का। तो इसको पढ़ाने का एक बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। क्या होता है, जब भी partner आया, मान लो अपन ने जो एग्जाम्पल लिया था रामू, शामू और मामू, रामू और शामू दो partner हैं जिन्होंने दो साल से मेहनत करके एक धंधा खड़ा किया, उसका नाम बनाया, उसका काम बनाया। अब तीसरा partner आया मामू, वो तो नया है ना, तो उसको क्यों एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिल रहा है? समझना goodwill क्या है, goodwill का मतलब क्या होता है, आप लोगों ने दो साल जो मेहनत की है उस मेहनत के बदले में अब आपको थोड़ा ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है। अब जब वो मामू आया तो प्रॉफिट में तो हिस्सा वो भी लेगा, तो वो ज्यादा प्रॉफिट में क्यों हिस्सा ले, क्यों ले? क्योंकि मेहनत तो उसने करी नहीं है। तो क्योंकि उसको फ्री फंड में दो साल की मेहनत का रिस्पॉन्ड मिल रहा है, इसलिए जब मामू आएगा तो वो कैपिटल के साथ, पैसे के साथ थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा लेके आएगा। वो एक्स्ट्रा पैसा लाकर वो पुराने partner को, रामू और शामू को दे देगा। सुनना पूरी बात, वो थोड़ा एक्स्ट्रा पैसे लेकर आएगा। क्यों लाएगा? वो पैसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए लाएगा कि वो पैसा उन दोनों को बांटा जा सके। जब वो पैसा उन दोनों को बांट देगा तो वो खुद खुश हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाने वाला हूं उसका हिस्सा मैंने इन दोनों को पहले से ही दे दिया है, ताकि अब ये जीवन में मेरे को कभी भी हत्या ना पाले। वो देखा है तुमने तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसमें है ना, दया जी के घर पे तुम्हारे मेहमान आए थे, सुंदरलाल और सारे शिरडी वाले आए थे। तो दया ने क्या करा, पानी खर्च होने से पहले आत्माराम तुकाराम भिड़े एक कमे सेक्रेटरी गोकुलधाम सोसाइटी के पास जाकर उसको पांच सौ रुपए का दंड भर दिया। क्यों? क्योंकि भविष्य में पानी खर्च होगा, पानी खर्च होगा तो लॉस होगा। उसी प्रकार से, उसी सेम प्रकार से जब partner आएगा तो पहले ही पांच सौ रुपए ले जाके दोनों को टिका देगा कि भाई क्योंकि मेरे को तुम्हारी वजह से फायदा होने वाला है तो पहले तुम थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा रख लो ताकि तुम उस फायदे से जलो ना।
समझ में आ रहा है? देखो, so at the time of admission, जब एडमिशन होता है, new partner who acquires the share in future profit from the existing partner, जो भविष्य में पैसा लेने वाला है नया partner फोकट का, ठीक है, वो कंपनसेट करेगा Sacrificing partner को by paying them the amount term to be as premium for goodwill. वो क्या करेगा, वो आएगा कुछ एक्स्ट्रा पैसा लेकर और वो एक्स्ट्रा पैसा ले जाके किसको दे देगा, पुराने partner को। वो किस नाम से पैसा लेकर आएगा, वो नाम है बेटा तुम्हारा प्रीमियम फॉर goodwill. क्या नाम है? Premium for goodwill. Premium for goodwill एक नाम है कि वो goodwill का पैसा ला रहा है। कौन सी? एक्स्ट्रा goodwill, जो कि उसको मिलेगी। अब भाई उसके आने से, समझना, उसके आने से पुराने partner को सेक्रीफाइस हो गया, उस सेक्रीफाइस की भरपाई करने के लिए वो लेकर आएगा प्रीमियम फॉर goodwill. और इसीलिए प्रीमियम फॉर goodwill इकलौती ऐसी चीज है जो कि Sacrificing ratio में बटती है। किसमें? Sacrificing ratio के अंदर बटती है। इसके अलावा ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो कि नॉर्मल कंडीशन में गेनिंग और Sacrificing ratio के अंदर बटेगी। सिर्फ प्रीमियम फॉर goodwill एक ऐसा हिस्सा है, एक ऐसा पैसा है जो कि Sacrificing ratio में बढ़ता है, और ये इकलौता ऐसा हिस्सा है जिसके लिए हम Sacrificing ratio निकालते हैं। अगर ये नहीं हो तो हम Sacrificing ratio निकालना आवश्यक नहीं समझेंगे। ठीक है, तो चलो ध्यान से समझना। Payment for premium for goodwill is a method of compensating sacrificing partner for the sacrifice they made in favour of new partner. उन्होंने जो सेक्रीफाइस झेला है उसको भरपाई करने के लिए प्रीमियम फॉर goodwill दिया जाता है। समझ में आ गया यहाँ तक? तो partner आएगा, एक्स्ट्रा पैसा लेकर आएगा और उसको goodwill दे देगा। ठीक है, अब समझो, पर अगर जस्ट इन केस हम मानते हैं कि कोई एक क्वेश्चन ऐसा निकल गया जहां पर आपको Balance sheet के अंदर goodwill पड़ी हुई दिख गई, तो क्या करोगे? ये जो goodwill, देखो दो तरीके की goodwill होती है, एक होती है आपकी बुक goodwill और एक होती है बेटा वैल्यूड goodwill. वैल्यूड goodwill होती है सेल्फ जनरेटेड goodwill, जिसके बदले में प्रीमियम दिया जाता है। और बुक goodwill का मतलब होता है वो एक्स्ट्रा पैसा जो कि आपने परचेज्ड goodwill है ना, वो वाला हिस्सा। तो वो बुक goodwill का जो पैसा है वो आपका किताबों के अंदर देखेगा, यानी कि वो आपके Balance sheet के अंदर देखेगा। तो अगर goodwill का या किसी भी तरीके का कोई भी क्वेश्चन करने से पहले अगर आपको प्रश्न के अंदर कोई भी goodwill दिख जाती है इन द Balance sheet, तो सबसे पहले आपका काम क्या है, उसको खत्म कर दो। It will be distributed. क्या होगा? डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि अगर आपको किताब के अंदर कोई goodwill दिख जाती है, वो ये नहीं है, ये तो अलग है, तो वो बुक goodwill कहलाएगी। और बुक goodwill का सबसे पहला काम है कि वो बट जाएगा। कैसे बटेगा, उसको बटने की एंट्री क्या होती है वो देखो, it will be distributed in old ratio. किस रेशो में? ओल्ड रेशो के अंदर वो goodwill बट जाती है। और उसको बांटने की एंट्री क्या होती है बेटा, मान लो ए बी सी तीन, ए बी partner है, सी आया है तो ए बी के में बढ़ेगी, किस रेश क्या एंट्री होगी उसकी, एंट्री होगी A's capital account debit, B's capital account debit to goodwill. ठीक है, किस रेशो में, ओल्ड रेशो में, Sacrificing में नहीं बटेगा बेटा ये वाली goodwill, ध्यान रखना। मैं पहले ही समझा रहा हूं कि सिर्फ और सिर्फ आपकी प्रीमियम फॉर goodwill है जो कि Sacrificing ratio में बढ़ती है, इसके अलावा कुछ भी Sacrificing में नहीं बटेगा। तो अगर आपको किताब के अंदर कोई goodwill मिल जाए तो दुनिया जहां भूल जाओ, पहला काम आप ये करोगे कि उसको ओल्ड रेशो के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करके खत्म करोगे। अब नया क्वेश्चन है, ठीक है, तो देखो अब समझना, जब partner आता है तो वो कुछ ना कुछ लेकर आता है। तो जब partner आएगा तो पहले उसको भूलो, इधर देखो, जब partner आएगा तो वो सबसे पहले क्या लेकर आएगा बेटा, पैसा लेकर आएगा। क्या लेकर आएगा, पैसा लेकर आएगा। तो जब भी partner पैसा लेकर आता है तो अगर कैश के फॉर्मेट में लाएगा तो कैश, और बैंक के फॉर्मेट में लाएगा तो चेक के फॉर्मेट में तो बैंक। तो हम उसकी एंट्री करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट टू, मान लो सी आया है, सीज Capital account. जब भी partner कैपिटल का हिस्सा लेकर आएगा, क्या लेके आएगा, कैपिटल। बैंक में लाए तो बैंक, कैश में लाए तो कैश। सबसे पहली चीज यहां तक क्लियर हो गया, ठीक है। तो मान लेते हैं हम एक क्वेश्चन, एक वर्बली एक अज्यूम कर लेते हैं क्वेश्चन कि partner आया है, वो एक कैपिटल के एक लाख रुपए लेकर आया, तो हमने ये एंट्री कर दी capital bank account debit to C's capital account एक लाख रुपए। अब, अब आगे बात आती है कि अब वो एक्स्ट्रा पैसा थोड़ा सा लेकर आएगा, ठीक है। अब वो एक्स्ट्रा पैसा जब लेकर आएगा मुन्ना, तो वो लेकर आएगा सबसे पहले कुछ अलग-अलग तरीकों से। सबसे पहला तरीका होता है कि प्राइवेटली उसने चुपचाप जेब में से निकाला और partner को बोला यार तू पाँच पाँच हजार तुम दोनों रख लो और चुप हो जाओ, अब अपन नए आदमी हैं बिल्कुल तीनों, तू भी मैं और मैं भी तू हूँ, खुश रहे। तो जब partner goodwill का पैसा प्राइवेटली पे करता है तो उसके लिए किताबों के अंदर कोई एंट्री शो नहीं की जाती। अगर partner ने goodwill का पैसा प्राइवेटली दिया है तो उसके लिए किताबों के अंदर कोई भी एंट्री नहीं की जाती, क्योंकि सिंपल सा लॉजिक है मुन्ना, अगर उसको किताबों में एंट्री करवानी होती तो वो प्राइवेट क्यों देता। क्वेश्चन समझें, देखो आपकी पुस्तक के अंदर एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन कराते हैं, उस क्वेश्चन से आप समझ जाओगे, इजी है। क्वेश्चन जो है एडमिशन का प्राइवेटली का एक ही क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन रीड कर रहा हूं, आपको सिर्फ रीडिंग सुननी है और समझना है कि क्वेश्चन में क्या हो रहा है, ठीक है ना। देखो तो क्वेश्चन है आपका, निकालते हैं, टी एस ग्रेवाल हमारी पुस्तक है, आपको पता होगा। A and B are partner sharing profit and losses in the ratio two is to one. Question क्या है, ए और बी दो partner हैं, टू इज टू वन के अंदर ये रेशो में प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं। C is to be admitted for one fifth share, C one fifth share के लिए आ गया, अच्छी बात है। अब क्या है, for the purpose of C's admission goodwill is to be valued at पंद्रह हजार रुपए। goodwill वैल्यू करी गई पंद्रह हजार रुपए। अब समझना ये कौन सी goodwill है, वैल्यू। वैल्यू मतलब किताब में नहीं है, तो किताब में नहीं है मतलब पुरानी वाली एंट्री होगी नहीं, ठीक है। C is to paid proportionate amount of premium to A and B privately. इसने ए और बी को प्राइवेटली पैसे दे दिए हैं, ठीक है। अब मेरी बात को समझना, क्योंकि इसने प्राइवेटली दे दिए हैं तो आप इस क्वेश्चन के अंदर एक आंसर लिखोगे बहुत बड़ा, नो एंट्री। क्या लिखोगे बेटा, कोई एंट्री नहीं की जाएगी, क्योंकि उसने सारा का सारा पैसा प्राइवेटली दिया। समझ में आ गया प्राइवेट कंडीशन क्या होती है। अब छोड़ो, आगे बढ़े। अब समझो, अब मानते हैं कि भैया partner आया, प्राइवेट वाला केस तो हो गया। अब मानते हैं अगला केस क्या है, premium for goodwill bought in cash और cheque. Partner premium for goodwill का पैसा कैश में या चेक में लेकर आया है, सिंपल सी बात है। अगर वो कैश में लाया है तो ऐसी एंट्री क्या होगी, चेक में लाया तो एंट्री क्या होगी। देखो जब वो कैपिटल लाता है तो कैपिटल की एंट्री तो ये हो गई, जब वो प्रीमियम का पैसा लाएगा तो एंट्री क्या होगी। सबसे पहली चीज एंट्री करना सीखो, रटो नहीं सीखो। पैसा लाया है तो बैंक तो डेबिट हो गई, बैंक या कैश जो भी है डेबिट तो हो गई। टू क्यों लाया है वो, प्रीमियम के लिए, तो अपन यहां लिखेंगे प्रीमियम फॉर goodwill. क्या लिखोगे बेटा, प्रीमियम फॉर goodwill, ठीक है। जितना भी पैसा लाया है वो यहां इस प्रकार से लिख दिया जाएगा। अगली चीज, एक इंपॉर्टेंट चीज आपको हमेशा याद रखनी है, प्रीमियम आया है तो बटेगा, केक कटा है तो बटेगा। समझ में आ रही है? प्रीमियम आया है तो बटेगा, केक कटा है तो बटेगा, बटेगा जरूर। तो यहां पर जब प्रीमियम आता है तो बिना बोले बिना किसी की सुने आपको एक एंट्री और कर देनी है। वो एंट्री है बेटा premium for goodwill to A to B, यानी ओल्ड पार्टनरों को इन Sacrificing ratio. ये बाय डिफॉल्ट है, इसके साथ चिपकी हुई एंट्री आती है। क्या कि अगर प्रीमियम आया है तो वो ओल्ड पार्टनरों को Sacrificing ratio में बट जाएगा बिना किसी के कहे सुने माने जाने। क्लियर हो गया? आसान है, समझ में आया सबको? बोलो हाँ या ना। ठीक है, एक क्वेश्चन करते हैं अपन, ये देख लिया आपने, एक क्वेश्चन करते हैं ताकि आप समझ जाओ। देखो एक ऐसा क्वेश्चन लेते हैं जिसमें तीनों चीजें हो जाएं। क्या है? ओके, एक सेकंड रुको, कोई अच्छा सा क्वेश्चन लेते हैं। अरे कोई मिल जा रे।
ओके ठीक है, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है आपका कि B and C are partner sharing profit and losses. नहीं नहीं ये वाला भी नहीं करेंगे, अपन करते हैं एम और जे वाला। ये चलो अपन खुद ही बना लेते हैं, भाड़ में जान दो दुनिया को, छोड़ो। हाँ चलो, तो मान लेते हैं A and B are partner, क्योंकि कोई क्वेश्चन ऐसा है ही नहीं जिसमें सारी चीजें हो, तो एक ही में सारी चीज डाल लेते हैं। Three is to B two के रेशो में प्रॉफिट शेयर कर रहे हैं, सी आया है वन फोर्थ शेयर के लिए, ठीक है। For the one fourth share he brings, brings fifty thousand as capital and हाँ कितना fifteen thousand as premium for goodwill. यहां तक क्लियर हो गया। सी है जो वन फोर्थ शेयर के लाया, तो उसने पचास हजार रुपए कैपिटल के लाया, पंद्रह हजार रुपए प्रीमियम के लाया, ठीक है। At the time of admission, at the time of admission, admission के समय goodwill appear in the books of account कितना ले, मान लो चालीस हजार रुपए, चालीस नहीं लेते, हाँ चालीस लेते, चलो चालीस हजार रुपए। अब आप करो क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन में मैंने सारी चीजें डाल दी, यहाँ मुझे मिला नहीं कोई सारा वाला, ठीक है, मिल जाए तो बता देना, वो भी कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है, ए और बी थ्री टू टू में है, सी आया है वन फोर शेयर के लिए, सी लाया पचास हजार रुपए की कैपिटल, पंद्रह हजार रुपए का premium. At the time of admission आपकी पुस्तक के अंदर भी goodwill दिखाई जा रही है चालीस हजार रुपए की। सबसे पहला काम, सबसे प्रथम कार्य, किताब में जो goodwill है बांट दो। किताब की goodwill को बांटने की अपन ने एंट्री भी पीछे सीखी है, क्या एंट्री होती है, old partner A B capital account to goodwill, किस रेशियो में बेटा, ओल्ड रेशियो में, चालीस हजार रुपए ओल्ड रेशियो में बढ़ जाएंगे, थ्री इस टू टू के रेशियो में चालीस हजार को बांट दो, पांच आठ या चौबीस और सोलह, चौबीस हजार रुपये और सोलह हजार रुपये यहाँ तक डिस्ट्रीब्यूट हो गए, ठीक है। ये आपका पहला काम हो गया। अपन थोड़ी सी सांस में सांस लेते हैं, ससुर में ससुर लेते हैं, ठीक है। अब समझो, अब बात आती है कैपिटल लाया है, <coughs> कैपिटल लाया भाई, ठीक ही बात है, तो bank account debit to C's capital पचास हजार रुपये, ठीक है। प्रीमियम लाया है तो अपन ने लिखा bank account debit to premium, कितनी बार, पंद्रह हजार रुपये। अब समझना या भाई यार ऐसे कर सकते हैं क्या यार, बताना जरा मेरे को, दोनों में बैंक डेबिट ही तो हो रहा है, तो अपन दोनों को कंपाउंड कर देंगे यार, कर दें, सच्ची बता, कर दें, कर दो फिर। देखो तो यहाँ दोनों में बैंक डेबिट हो रहा था, दोनों की जगह मैं इस एंट्री को ऐसे लिख सकता हूँ, क्या बताना, bank account debit to C's capital और टू प्रीमियम फॉर goodwill, पूरा लिखेंगे आप। बैंक, अ, कैपिटल में लिखा पचास हजार रुपए, प्रीमियम में लिखा पंद्रह हजार रुपये और टोटल हो गया कितना, पैंसठ हजार रुपये। इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम चाहें तो इन दो एंट्री कंपाउंड एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। तो मैं इन दोनों को मिटा दूं, देखो तो हम यहाँ इसको मिटा देते हैं और आपकी जो एंट्री है वो ये वाली बन जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ो, ठीक है, पहली ये एंट्री हो गई, दूसरी ये एंट्री हो गई, अब तीसरी एंट्री वहां कर देता हूं, फिर तुम कंफ्यूज हो जाओगे वरना। अब बात आती है प्रीमियम आया है तो बटेगा, केक कटा है तो बटेगा, ठीक है। तो प्रीमियम आया है तो बटेगा, तो प्रीमियम बांट देते हैं। प्रीमियम बांटने की एंट्री क्या हो गई, Premium for goodwill to sacrificing partner. तो यहां पहले सेक्रीफाइसिंग पता होनी चाहिए कौन कौन है। तो भाई ये कौन सा केस है, पहला, जहां ए और बी है और सी का शेयर है, कोई सरेंडर कुछ लेना देना कुछ नहीं होता। तो पिछली वीडियो में सीखा था कि जब कोई लेना देना कुछ नहीं होता है तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में जो ओल्ड रेशो होता है वो ही आपका Sacrificing ratio हो जाता है। तो इस कंडीशन में ओल्ड भी यही है और सेक्रीफाइसिंग भी यही है। जिसको नहीं पता कैसे, पिछली वीडियो जाके एक बार गो थ्रू कर लो, एक्सप्लेन किया हुआ है अपन ने। तो to A to B premium है पंद्रह हजार रुपये, बट गया थ्री टू टू में, तो पाँच पाँच तीन नौ और छः हज़ार रुपये, ये आपकी तीन एंट्रीज पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर हो जाएगी। समझ में आया? सो भाई और बहनों, ये हुआ आपका एक पूरा कंप्लीट क्वेश्चन जिसके अंदर अपन ने goodwill प्राइवेटली वाला कॉन्सेप्ट भी देख लिया और goodwill जब कैश या बैंक में वो लेके आता है तो किस प्रकार से क्वेश्चन होता है वो भी अपन ने यहाँ पर समझ लिया। जो अगली वीडियो आएगी हमारी, उस अगली वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि भाई किस प्रकार से जब पैसा नहीं लाता या आधा पैसा लाता है तो किस प्रकार से एडजस्टमेंट होता है। आपको बस एक चीज ध्यान रखनी है कि जब भी प्रीमियम आएगा it will always be distributed in the sacrificing ratio, not in the old ratio. वो हमेशा Sacrificing ratio के अंदर ही डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा और जो किताब की goodwill है वो यहाँ से इस प्रकार से चलेगी। तो चलिए भाई लोगों, और आते जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज अगर आप लोगों ने ध्यान नहीं दी है तो मैं ध्यान दिला देता हूं। ये है हमारी दो पुस्तकें, हमारा छोटा पैकेट बड़ा धमाका फॉर इकोनॉमिक्स Class 12th। तो अगर आप लोगों ने अब तक इसको परचेज नहीं किया है for Indian economic development and macro economics, तो अभी जिसको जाके परचेज कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि ये ऐसी पुस्तकें हैं जो कि आपके बारहवीं इकोनॉमिक्स की सारी दिक्कतों को चुटकी बजाते ही समाप्त कर देंगे। तो चलिए आप लोगों से फिर मिलते हैं guys, till then keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।